नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस चैनल के माध्यम से, यानी कि success2u की चैनल के माध्यम से पिछले चार सालों से लगातार आप सभी के B A, B S C, B com के एग्जाम की तैयारी कराते आ रहा है। तो इस साल भी यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन भी में आपकी पूरी हेल्प करेगा और आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करेगा जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए हम बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और बहुत सारी जानकारी है, इसलिए मैं वीडियो में अगर आप क्लिक कर दिए वीडियो पे तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक यानी कि पूरा वीडियो जरूर देखिएगा अगर आपको संपूर्ण जानकारी और इम्पॉर्टेंट जानकारी या फिर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जानना है तब। ठीक है, क्योंकि हम सिवाय आपके जानकारी के अलावा कुछ और नहीं बताते हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो इस चैनल के माध्यम से B A, B S C, B com सभी यूनिवर्सिटी के और सभी कोर्सेज की तैयारी कराई जाएगी, बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। ठीक है, तो पर डे हम चेंज करेंगे, थोड़ा टाइम और हो जाए, थोड़ा मैं रिसर्च कर रहा हूँ, आप सभी के मॉडल क्वेश्चन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और बना भी रहा हूँ, तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, जल्द ही मैं प्रोवाइड करूँगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जिन भी छात्रों का सेशन 2021 और 22 के सेशन या फिर सेमेस्टर वाले या फिर वार्षिक वाले, जो भी आप लोग समझ लीजिए, जो भी छात्र हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ठीक है, बीए, जो बीए के छात्र हैं, समझ रहे हैं आप लोग, जिनका एग्जाम 21 और 22 में है, तो बीए वाले छात्र हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं political science यानी कि राजनीति शास्त्र। ठीक है, राजनीति शास्त्र से टॉप लेवल के जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके बारे में पिछले कई सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो ध्यान से समझेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आने वाले एग्जाम में। और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और उस पर विजिट करिए और ज्वाइन हो जाइए, वहां पर भी बहुत सारी अपडेट मिलेंगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग Telegram चैनल पर जुड़िए, जिन्होंने Telegram नहीं जानते वो Telegram इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बहुत सारी जानकारी आपको मिलेंगी। चलिए बिना देरी के टॉपिक पर आते हैं और हम सीरीज कर सीरीज स्टार्ट करते हैं। आज की जो सीरीज है उसको, और टॉप लेवल क्वेश्चन है और आंसर भी हम आप लोग को प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि राज्य का उद्देश्य है, इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि जो फर्स्ट ईयर वाले छात्र हैं उनमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, उनके जो पेपर है वो मार्कशीट पे ही होंगे। ठीक है, इसके लिए स्पेशल वीडियो आने वाली जो कि यूजीसी की ओर से गाइडलाइन आई है कि किन छात्रों की परीक्षाएं ओएमआर पे होंगी और किन छात्रों की लिखित यानी कि रिटन एग्जाम होंगे। ठीक है, तो आप लोग जो फिर फर्स्ट ईयर वाले हैं उनके जो एग्जाम होंगे वो मार्कशीट पे होंगे, तो ध्यान से समझिएगा, इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे। एक ऑप्शन है, एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो रहेगा राइट उसे आप लोगों को गोला करना होगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपको मिल ही गया कि इसमें राज्य का उद्देश्य क्या है, सामाजिक सेवा, सार्वजनिक सुख और व्यवस्था बनाए रखना, इनमें से सभी। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य का जो उद्देश्य है वो सामाजिक सेवा भी है, सार्वजनिक सुख भी, व्यवस्था बनाए रखना भी है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, क्लिक करेंगे हम डी पे, ध्यान में रखिएगा बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। लिखा है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल एक भ्रम है, यह कथन किसका है? ऑप्शन मिल जाएंगे रोसो का, लास्की का, जी डी एच कोल का, इनमें से किसी का नहीं। तो ये जो आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल एक भ्रम है, ये कथन Shri G D H Cole ji का है। यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है वो होता है सी नंबर, ध्यान में रखिएगा, जी डी एच कोल। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि थ्री नंबर क्वेश्चन, निम्न में से यूनानी दर्शनों ने, दर्शनों, दार्शनिकों ने न्यायालय के किस पहलू पर बल दिया? ठीक है, तो ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं इसमें, सामाजिक, नैतिक, राजनीतिक, विधिक। तो इस क्वेश्चन के जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मैं भी इसका राइट आंसर बताऊंगा, आप लोग गेस करिए, कुछ ना कुछ कोशिश ट्राई करिए, ठीक है, क्योंकि आप समझ लीजिए कि आप लोग एग्जाम में बैठे हैं और आपकी ओएमआर सीट है, यानी ओएमआर सीट पे आप लोग फिल कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन पेपर आया है, तो गलत सही कुछ भी गेस करिए, क्योंकि इसमें तो आपको आंसर मिलने वाले ही नहीं है, ठीक है, तो गेस तो कर ही सकते हैं, कमेंट जरूर करिए कौन सा राइट आंसर होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि नैतिक हो जाएगा। निम्न में से यूनानी दर्शन जो दार्शनिकों ने न्याय के किस पहलू पर बल दिया था वो नैतिक पे दिया था, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी अवधारणा सामाजिक न्याय पर बल देती है? बहुलवादी, मार्क्सवादी, उदारवादी, व्यक्तवादी। तो इस ऑप्शनों में से इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बहुलवादी, इसलिए हम सिलेक्ट करेंगे ए नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का सबसे आवश्यक एवं महत्वपूर्ण तत्व है सरकार, निश्चित भूभाग, संप्रभुता, जनसंख्या, ठीक है। तो राज्य का जो सबसे आवश्यक एवं महत्वपूर्ण तत्व है वो मैं आपको बता दूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टॉप लेवल के एग्जाम में आया भी है कई बार, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का हो जाएगा संप्रभुता, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि निम्न में से कौन संप्रभु राज्य है? नंबर एक है कर्नाटक, बी नंबर है संयुक्त राष्ट्र संघ और सी नंबर उत्तर प्रदेश, नेपाल है। इन ऑप्शनों में कौन राइट आंसर हो जाएगा वो आप लोगों को बताना है। दोस्तों ऑप्शन कुछ भी हो सकते हैं, किसी राज्य के अलावा किसी कंट्री का यानी कि देश का भी नाम हो सकता है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा निम्न में से जो कौन संप्रभु राज्य है वो है ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा Nepal, D number right answer हो जाएगा, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि राज्य को परिवार का विस्तृत रूप किस दार्शनिक ने माना है? ऑप्शन मिल जाएगा सुकरात ने, सर हेनरी मैन ने, एक एक्विनॉस ने, ठीक है, एक्विनॉस ने, अरस्तु ने, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अरस्तु। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्लिक करेंगे डी नंबर।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सीमित राजतंत्र का समर्थन किसने किया? रूसो ने, हॉब्स ने, जॉन लॉक ने और लास्की ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है दोस्तों वो हो जाता है सीमित सीमित राजतंत्र का समर्थन दिया था, उनका नाम है हॉब्स, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हॉब्स, ठीक है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर कि हॉब्स किस देश का दार्शनिक था? अब आपको पता ही हो गया होगा कि हॉब्स कौन है। हॉब्स एक दार्शनिक था, वो किस देश का था, ये इन ऑप्शनों में से राइट आंसर आप लोगों को एक सेलेक्ट करना है। तो हॉब्स जो था, ठीक है, वो एक दार्शनिक थे जो कि इंग्लैंड के दार्शनिक थे, ठीक, इंग्लिश इंग्लैंड देश के थे, इसलिए क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, बी नंबर इंग्लैंड, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है? प्राकृतिक समानता, आर्थिक समानता, राजनीतिक समानता, उपरोक्त में कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आर्थिक समानता। धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है? आर्थिक समानता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम संस्कार के कीटाणु किसमें दिखलाई देते हैं? देश में, राज्य में, परिवार में, समाज में। तो इस क्वेश्चन का मतलब आप दूसरे वे से मत लीजिएगा, इस क्वेश्चन का जो वे है वो आप राज्य या समाज के अकॉर्डिंग लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन दिए गए इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा परिवार। प्रथम संस्कार की कीटाणु किसमें दिखलाई देती है? वो देती है परिवार में पहले, उसके बाद समाज, राज्य, देश, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप बढ़ते हैं। जो बीच में छोटे हैं वो भी होते हैं, ठीक है, जो मैंने नहीं बोली हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के निर्माण में सहायक तत्व, रक्त संबंध, शक्ति, सामाजिक प्रवृत्ति और इनमें से सभी। तो रक्त निर्माण के लिए रक्त संबंध, शक्ति, सामाजिक प्रवृत्ति ये सभी जरूरी हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई? हालांकि इस क्वेश्चन का कोई मतलब है नहीं, लेकिन आया है तो मैं आप लोगों को बता देने बता देने की कोशिश करूंगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलहाल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक है। प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक है साम्यवाद व न्याय, आदर्श आदर्श राज्य, शिक्षा। तो इस ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है दोस्तों वो होता है साम्यवाद, इसलिए हम क्लिक करेंगे ए नंबर पे।
ठीक है, ए नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से आदर्शवादी विचारक माने जाते हैं, ग्रीन जी माने जाते हैं, कांट जी जाने जाते हैं या हीगल जाने जाते हैं, इनमें से सभी। तो ये सब दार्शनिक हैं, आई होप आप सभी को मालूम ही होगा। तो इनमें जो ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से सभी निम्नलिखित में से आदर्शवादी विचारक हैं वो सभी माने जाते हैं, ग्रीन, कांट, हीगल, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे, यानी कि सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई? बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है ये, जीके से भी रिलेटेड, जिन जो भी छात्र कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो इस ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा आप लोग दोबारा से। चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों की निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? ऑप्शन आपको मिल गया अड़तालीस, पैंतालीस, बयालीस और चौवालीस। तो राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा अनुच्छेद में की गई है, उस अनुच्छेद का नाम है पैंतालीस, यानी कि बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बी नंबर यानी कि फोर्टी फाइव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो ने समाज को कितने भागों में बांटा है? कुछ वर्ड टाइप करने में मिस हो जाते हैं, उसके लिए सॉरी। यहाँ पर समाज लिख गया है, यहाँ पर समाज होना चाहिए था। ठीक है, समाज, ओके समाज। तो फाइव थ्री एट फोर, तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाता है दोस्तों वो हो जाता है थ्री नंबर, यानी कि थ्री हो जाएगा बी नंबर राइट आंसर। प्लेटो ने समाज को तीन भागों में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से स्वतंत्रता का स्वरूप है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, नागरिक स्वतंत्रता, प्राकृतिक स्वतंत्रता, इनमें से सभी। तो निम्न में से जो स्वतंत्रता का रूप है वो है इनमें से सभी, यानी कि व्यक्तिगत भी, नागरिक भी, प्राकृतिक, यानी कि ये सभी स्वतंत्रता है, इसलिए राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। डी नंबर पे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूसो का जन्म कहाँ हुआ था? भारत में, चीन में, फ्रांस में, इंग्लैंड में। तो जो रूसो थे उनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था फ्रांस में, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा रूसो का जन्म हुआ था फ्रांस में, right answer C. Next question है कि न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में केंद्र बिंदु है समूह, व्यक्ति, सरकार, समाज। न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में जो केंद्र बिंदु है वो माना जाता है समाज, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का D number. Okay, next question है कि निम्न में से द मॉडर्न स्टेट के लेखक कौन है? माइक आइवर, मैक्सी, ग्रीन, लास्की। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होगा यानी कि द मॉडर्न स्टेट के जो लेखक हैं वो हैं मैक आइवर, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रांस में राष्ट्रीयता की भावना कब बढ़ी? सन 1780 में, 1809 में, 1890 में, सत्रह सौ नवासी में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सत्रह सौ नवासी, डी नंबर। फ्रांस में राष्ट्रीयता की भावना बढ़ी सन सत्रह सौ नवासी में, राइट आंसर डी पे क्लिक करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री कि राज्य की सबसे उपयुक्त परिभाषा किसने दी? रूसो ने, विल्सन ने, डॉक्टर गार्नर ने और लास्की ने। राज्य की जो सबसे उपयुक्त परिभाषा दी है, उनका जो नाम है वो है डॉक्टर गार्नर ने, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि ट्वेंटी फोर, इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी, बहुत ही टॉप लेवल का और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीटेड भी है ये, ध्यान में रखिएगा। 1650 में, 1701 में, सोलह में और सोलह में। तो इंग्लैंड की जो गौरवपूर्ण क्रांति है वो सन सोलह में आई थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे वो करेंगे हम कौन सा, डी नंबर, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा कि प्रमुख जादूगर से राजा बनना आसान है, यह कथन किसका है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, प्रमुख राजू प्रमुख जादूगर से राजा बनना, ठीक है। गेटेल का, रूसो का, मैकाइवर का, गिल क्राइस्ट का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, प्रमुख जादूगर से राजा बनना आसान है, ये कथन है गिल क्राइस्ट का, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक, क्लिक करेंगे डी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य शब्द का उपयोग सबसे पहले किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन है, जनरल नॉलेज से भी संबंधित है क्वेश्चन और आपके एग्जाम के लिए यानी राजनीतिक पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। फ्रीमैन, लास्की, मैक, ठीक है, मैकियावेली, ठीक है, स्पेंसर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैका, मैकिया, ठीक है, मैकियावेली सी। राज्य का शब्द का जो उपयोग है या फिर प्रयोग है सबसे पहले मैकियावेली ने किया था, राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता अधिशासन का विलोम है या कथन है, लास्की, सीले, बोसांके, कोल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है ये कथन सीले का है, राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत ईश्वर ईश्वर विश्वास करता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा मिसटाइप हुआ, मैं आपको बता दूं क्वेश्चन का मतलब क्या हो जाएगा। लिखा है कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत, ठीक है, ईश्वर के विश्वास करता है, ईश्वर पर विश्वास करता है, ठीक है। तो मार्क्सवादी सिद्धांत, दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत, इनमें से सभी। तो इन ऑप्शन में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा देवी उत्पत्ति का सिद्धांत, राइट आंसर, ठीक है, दैव्य उत्पत्ति का सिद्धांत, बी नंबर, दैव्य उत्पत्ति का, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की प्रारंभिक इकाई या समाज, परिवार, कुटुंब, इनमें से कोई नहीं। तो राज्य की जो सबसे प्रारंभिक इकाई है वो है परिवार, इसलिए राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे बी पे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बी, बी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, लिखा कि इनमें से राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है, संप्रभुता, सरकार, सुरक्षा, जनसंख्या। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से जो राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है वो है सुरक्षा, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने पूरे थर्टी यानी कि तीस क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि political science के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल के हैं। I hope आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बनी रखिएगा। नेक्स्ट क्लास की वेट करिए, नेक्स्ट क्लास जल्दी आपको नेक्स्ट डे मिल जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टाटा।